खाल में ही शोशल मीडिया पर एक वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है जिसमें एक तेंदुवा हाइवे पर मारूती सुचकी सिलेरियो के बोनट के नीचे फ़द गया तेंदुव का आदा हिस्सा कार के बोनट के नीचे और आदा हिस्सा कार के बोनट के बहार इस वीडियो में देखा जा सकता है कि कार की चपेट में आने के बाद तेंदुव बुरी तरह से जखमी हो गया है और टक्कर से कार का अगला हिस्सा डेमेज हो गया है कुछ देर बाद कारचालक गाली का रिवर्ज गया डालता है और तेंदुआ भाग जाता है ये घटना माराश्ट के पूरे नासिक हाईवे 50 की बताई जा रही है इस वीडियो ने इंटरनेट पर खुब सुर्खियां बटोरी हैं कई लोगों ने सलक परिवाहन एवं हाईवे मंत्री नितिज गटकरी को इस वीडियो में टैक किया है और लोगों ने ये मांग करी है कि जंगली जानवरों के मरने अत्वा घायल होने की घटनाओं को नियंतरन में लाया जाए ब्यूरी रिपोर्ट आईपिये